हेलो दोस्तों, बोर्ड ने जारी किया मॉडल पेपर। इस मॉडल पेपर को हम बहुत ही आसानी से और आसान भाषा के अंदर इसको सरल करेंगे। तो देखो, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर मॉडल प्रश्न पत्र माध्यमिक परीक्षा 2022 विषय गणित के लिए कक्षा 10। इसको हम हिंदी में सोल्व करेंगे, 100% व्याख्या के साथ इसको सरल करेंगे। अब हम क्वेश्चन नंबर 17 को सरल करेंगे। हमारे क्वेश्चन है, यदि किसी समांतर श्रेणी के दूसरे और तीसरे पद क्रमशः चौबीस और अट्ठाईस हो तो श्रेणी के पहले इकसठ पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, हमारे पास दे रखा तीसरा और ये दूसरा पद, तो हम क्या करेंगे, एपी का दूसरा पद हमारे पास चौबीस है और तीसरा पद अट्ठाईस है, तो सार्वंतर कितना हो गया, तीसरे पद में से दूसरा घटा देंगे, चार बचेगा और कुल पद हमारे पास दे रखे इकसठ। तो ए वन, ए वन हम क्या करेंगे, हमारे पास दूसरा पद में से सार्वंतर को घटा देंगे, तो दूसरा पद हमारे पास है चौबीस माइनस सार्वंतर है चार, तो चौबीस में से चार गया, बचा बीस, ये हमारा ए आ गया। और हम समांतर श्रेणी के लिए हम जानते हैं एस एन बराबर होता है एन बट्टा दो, दो A plus N minus one into D. अब इन सब का मान रख देंगे, तो एस एन बराबर एन का मान हमारे पास इकसठ है बट्टा दो और दो गुणा ए का मान हमारे पास बीस है प्लस एन का मान इकसठ है माइनस वन और डी सार्वंतर है चार। अब हम इसको सरल करेंगे तो एस एन बराबर हो जाएगा इकसठ बट्टा दो, बीस इंटू दो चालीस, इकसठ में से एक गया बचा साठ गुणा चार, तो ये हो गया हमारे पास एस एन बराबर इकसठ बट्टा दो चालीस और साठ इंटू चार हो गया दो सौ चालीस। तो एस एन बराबर हमारे पास आ गया इकसठ बट्टा दो गुणा दो सौ अस्सी। जब ये दो से काटेंगे तो बचेगा एक सौ चालीस, तो इकसठ इंटू एक सौ चालीस ये हो जाएगा आपके आठ हजार पाँच सौ चालीस। तो एपी के इकसठवें पदों का योगफल हमारे पास आ गया आठ हजार पाँच सौ चालीस। तो अब हम इसको क्या करेंगे, शॉर्टकट इसमें एस एन का सूत्र लगा देंगे और ये सूत्र लगा के ये सब मान रख देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा आठ हजार पाँच सौ चालीस।
अथवा और वाला क्वेश्चन है, दो और एक सौ एक के मध्य पाँच से विभाजित भाज्य होने वाली सभी प्राकृत संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, दो दो से ऊपर कौन सी संख्या है? तीन। तीन में क्या पाँच का भाग जाता है? नहीं जाता है। तो फिर देखते हैं चार में भी नहीं जाता है। पाँच पाँच से पाँच विभाज्य है तो फ़र्स्ट संख्या हमारे पास आ जाएगी पाँच। इसी प्रकार लास्ट संख्या, अब एक सौ एक में तो पाँच का जाता नहीं है तो सौ में जाता है, तो लास्ट संख्या हमारे पास हो जाएगी सौ, बीस पाँच सौ पूरा जाता है। तो अब हम लिखेंगे एपी का प्रथम पद हो गया पाँच और सार्वंतर कितना हो गया, दूसरे में से ये घटा देंगे फ़र्स्ट पद को, तो दस माइनस पाँच, तो सार्वंतर आ गया पाँच और अंतिम पद हमारे पास आ गया सौ। तो इस श्रेणी को हम लिख देंगे पाँच, दस, पंद्रह और अंतिम पद सौ। अब लास्ट पद के लिए या ए एन के लिए क्या फॉर्मूला होता है, इसको हम लिखेंगे एल बराबर लास्ट पद मतलब A plus N minus one into D. तो लास्ट पद हमारे पास सौ है, ए का मान पाँच है, एन माइनस वन और सार्वंतर हमारे पास आया पाँच। तो ये हो गया, देखो ये पाँच इस साइड में आएगा तो माइनस का हो जाएगा सौ माइनस पाँच, इसको हम गुणा कर देंगे पाँच एन माइनस पाँच, तो ये माइनस पाँच से माइनस पाँच तो कट गया, तो सौ बराबर पाँच एन, तो एन बराबर बीस पाँच सौ, एन का मान हमारे पास आ गया बीस। अब हम जानते हैं एस एन का सूत्र होता है एन बट्टा दो ए प्लस एल, मतलब प्रथम पद प्लस लास्ट पद। अब हम इसका मान रख देंगे तो एस एन बराबर एन का मान हमारे पास बीस आया बट्टा दो, प्रथम पद है पाँच और लास्ट पद है सौ। जब इसको सरल करेंगे तो ये हो जाएगा दस और सौ और पाँच एक सौ पाँच, तो एस एन बराबर हो जाएगा हमारे पास वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो। अभिष्ट योगफल हमारे पास आ गया एक हज़ार पचास। तो अब इसमें क्या दो और एक सौ पाँच के मध्य पाँच से विभाजित भाज्य होने वाले सभी प्रकर संख्याओं का योगफल के लिए हम दोनों सूत्र लगा देंगे। एल बराबर A plus N minus one into D और एस एन बराबर लगा देंगे एन बट्टा दो ए प्लस एल। इन सूत्र में मान रखें तो हमारा योगफल आ जाएगा एक हज़ार पचास।
अब हम क्वेश्चन नंबर अठारह को सरल करेंगे। एक्स अक्ष पर वे बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस दो और तीन और माइनस तीन और चार से समान दूरी पर स्थित है। इसमें माइनस दो और तीन एक्स वन वाई वन है और माइनस तीन और चार एक्स टू वाई टू है। फिर हम इसमें दूरी का सूत्र लगा देंगे। एक्स अक्ष पर है तो वाई तो ज़ीरो हो जाएगा। तो देखो एक्स एक्स पर वाई का मान ज़ीरो होता है और फ़र्स्ट के लिए दूरी का सूत्र हम लगा देंगे। डिस्टेंस डी बराबर under root x minus x one का square plus y minus y one का स्क्वायर। तो जब इसमें मान रखेंगे तो x और एक्स वन का मान माइनस दो है तो माइनस माइनस प्लस हो गया। इसका मतलब x plus दो का स्क्वायर प्लस वाई तो ज़ीरो है और वाई वन का मान कितना है? तीन। तो ज़ीरो माइनस तीन का स्क्वायर डी बराबर ये अंडर हो जाएगा। इसी प्रकार हम दूसरा सूत्र लगाएँगे डी बराबर under root x minus x two का square plus y minus y two का स्क्वायर। डी बराबर एक्स और एक्स टू का मान माइनस तीन माइनस माइनस प्लस हो गया, एक्स प्लस तीन का स्क्वायर प्लस वाई का मान कितना है? ज़ीरो तो ज़ीरो माइनस वाई टू का मान चार है, ज़ीरो माइनस चार का स्क्वायर। अब हम इन दोनों को बराबर कर देंगे, दोनों डिस्टेंस को, दूरी को। ये बराबर कर दिया। जब बराबर करेंगे तो ये वर्गमूल दोनों तरफ़ से हट जाएगा। तो हमारे पास बचेगा क्या? X प्लस टू का स्क्वायर और तीन का वर्ग होता है नौ, और इस साइड में बचेगा x प्लस थ्री का स्क्वायर और चार का वर्ग होता है सोलह। फिर वर्ग वाले पद को साथ में लिख लेंगे तो x प्लस टू का square minus x plus three का स्क्वायर सोलह और ये प्लस का नौ इस साइड में आएगा तो माइनस का हो जाएगा। अब हम इस वर्ग को खोल लेंगे तो ये आ जाएगा x square plus four x plus four minus x plus three का स्क्वायर क्या होगा? X square plus six x plus नौ और सोलह में से नौ गए बचा सात। तो ये हमारे पास आ गए x square plus four x plus four, ये माइनस अंदर गुणा कर देंगे तो minus x square minus six x minus nine बराबर सात। तो ये हमारे पास बचा, देखो माइनस का छः एक्स में से प्लस का फोर एक्स गया तो बचा माइनस का टू एक्स और प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, ये तो कैंसिल हो गया। और यहाँ से हमारे पास क्या बचा, माइनस नौ में से प्लस का चार गया, माइनस के पाँच और बराबर सात। तो माइनस टू एक्स बराबर सात और ये माइनस का पाँच इस साइड आएगा प्लस का हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस टू एक्स बराबर बारह, मतलब एक्स बराबर हो गया हमारे पास माइनस छः और वाई तो ज़ीरो है ही है, तो हमारा आंसर आ गया अभिष्ट बिंदु माइनस छः और ज़ीरो है। इस प्रश्न में हम दूरी का सूत्र लगा लेंगे और मान रख देंगे, तो हमारे पास x x पर जो मान आएगा वो आएगा माइनस छः और वाई ज़ीरो है, माइनस छः और ज़ीरो।
अब हम ये अथवा वाला क्वेश्चन करेंगे। हमारे क्वेश्चन है ग्यारह आठ और एक तीन को मिलाने वाली रेखा को बिंदु सात छः किस अनुपात में विभाजित करता है? तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको चित्र अनुसार समझते हैं। जैसे ये ए और बी, ये दो बिंदु है, ए बिंदु है ग्यारह आठ, बी बिंदु है एक तीन और जो पी बिंदु है सात छः, इसको m अनुपात n में विभाजित करता है। अब ए के जो निर्देशांक एक्स वन वाई वन और बी के निर्देशांक एक्स टू वाई टू, ये हम एक फॉर्मूला जानते हैं, x बराबर m x two plus n x one बटा m प्लस एन। अब यहाँ से इसमें हम मान रखेंगे तो x बराबर हमारा जो मान है वो है सात और m गुणा x टू का मान जो b के निर्देशांक है एक है तथा n गुणा x वन का जो मान है वो है ग्यारह बटा m प्लस एन। अब हम इसको तिरछा गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा सात एम प्लस सात एन बराबर m प्लस ग्यारह एन। फिर m वाले पद को अलग रखेंगे और n वाले पद को अलग रखेंगे तो ये हो गया हमारे पास में सात एम माइनस एम बराबर ग्यारह एन, ये प्लस का इस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का सात एन। सात एम में से एम गया बचा छः एम और ग्यारह एन में से सात एन गया बचा चार एन, तो ये हमारे पास आ गया एम बटा एन बराबर क्या हो जाएगा चार बटा छः, तो ये दो के पावड़े से कट जाएगा दो बटा तीन, एम अनुपात एन हमारे पास आ गया दो अनुपात तीन, तो हमारा ये आंसर हो गया। ये जो अभिष्ट अनुपात आएगा वो हो जाएगा दो अनुपात तीन। अर्थात बिंदुओं ग्यारह आठ और एक तीन को मिलाने वाली रेखा को बिंदु सात छः दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। अब हम क्वेश्चन नंबर उन्नीस को सरल करेंगे। हमारे क्वेश्चन है पाँच साइन सत्रह डिग्री बट्टा कोस तिहत्तर डिग्री प्लस दो कोस सड़सठ डिग्री बट्टा साइन तेईस डिग्री माइनस छः साइन पंद्रह डिग्री बट्टा कोस पिचहत्तर डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो ये क्या, ये हमारे टेबल में से मान है नहीं, क्योंकि हमारे टेबल में जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे होता है, यहाँ पर सत्रह और तिहत्तर है। तो हम क्या करेंगे, इसको ये एक फॉर्मूला जानते हैं भाई, कोस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। तो इसमें हम क्या कर देंगे, जो ये पाँच को ऐसे ही रखेंगे, कोस तिहत्तर डिग्री को ऐसे ही रखेंगे, सिर्फ ऊपर जो साइन सत्रह है उसको हम चेंज कर देंगे कोस नब्बे माइनस तिहत्तर वापिस, तो ये हो जाएगा साइन एक्स ये हमारा जो दिया हुआ है पाँच साइन सत्रह डिग्री बटा कोस तिहत्तर डिग्री प्लस दो कोस सड़सठ डिग्री बटा साइन तेईस डिग्री माइनस छः साइन पंद्रह डिग्री अपॉन कोस पिचहत्तर डिग्री। तो हम इसको साइन वाले पद को चेंज करेंगे। ये इसका पूर्ण कोण होता है क्योंकि तिहत्तर और सत्रह कितना हो जाता है, नब्बे हो जाता है। तो देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, पाँच साइन सत्रह डिग्री को हमने लिख दिया नब्बे डिग्री माइनस तिहत्तर डिग्री और बट्टा नीचे वैसा का वैसा ही रखना है कोस तिहत्तर डिग्री प्लस दो नीचे साइन तेईस डिग्री को ऐसा ही रखना है, कोस सड़सठ डिग्री को हम लिख सकते हैं नब्बे डिग्री माइनस तेईस डिग्री और इसी प्रकार माइनस छः कोस पिचहत्तर डिग्री को नीचे ऐसे ही रखना है और साइन पंद्रह डिग्री को हम लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस पिचहत्तर डिग्री। अब हम ये फॉर्मूला जानते हैं कि साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है कोस थीटा। तो ये देखो पाँच, ये हो गया हमारा कोस तिहत्तर बटा कोस तिहत्तर प्लस दो कोस नब्बे माइनस थीटा को लिख दिया साइन तेईस डिग्री बटा साइन तेईस डिग्री माइनस छः साइन नब्बे डिग्री माइनस पिचहत्तर डिग्री, ये हो गया कोस पिचहत्तर डिग्री बटा कोस पिचहत्तर डिग्री। तो ये सब कैंसिल हो जाएंगे कोस तिहत्तर से कोस तिहत्तर, तो बचेगा हमारे पास पाँच और इसी प्रकार साइन तेईस वाला भी कैंसिल हो जाएगा, प्लस का दो माइनस छः और कॉस पिचहत्तर वाला ये भी कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास वैल्यू आ गई पाँच प्लस दो माइनस छः, तो पाँच और दो हो गया सात, सात में से छः गया एक, तो हमारा आंसर आ गया एक। ऐसे क्वेश्चनों में हमें दोनों में से एक अनुपात को चेंज करना है, तो हमारा आंसर आ गया एक। जब हम इसको सरल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एक। अब हम अथवा वाला क्वेश्चन करेंगे। हमारा क्वेश्चन है सिद्ध कीजिए कोस की घात चार थीटा प्लस साइन की घात चार थीटा बराबर one minus two cos square theta sine square theta. तो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम जानते हैं sine square theta plus cos square theta का मान होता है एक। अब देखो जब हम इसके दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो साइन स्क्वायर थीटा है वो हो जाएगा, जब वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा साइन की घात चार और कोस वाला हो जाएगा कोस की घात चार। तो अब हम इसका वर्ग करते हैं, ये दोनों तरफ हमने इसके वर्ग कर दिए। अब हम इसको a plus बी के स्क्वायर से खोलेंगे, a square plus b square plus two a b से। तो ये देखो ये हो गया कोस की घात चार थीटा प्लस साइन की घात चार theta plus two cos square theta sine square theta, और ए का स्क्वायर एक ही होता है। अब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कोस की घात चार थीटा प्लस साइन की घात चार थीटा, ये वन है, ये ये प्लस टू इस साइड में आएगा तो हो जाएगा minus two cos square theta sine square theta. यही तो हमें सिद्ध करना था, हैंस प्रूव्ड। ऐसे क्वेश्चन में हमें सबसे पहले sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, फिर इसके वर्ग करके हम सरल करेंगे इसको।
The runway. Speed now three.
Main gear touchdown. Atlantis' nose being now rotated down toward the runway. The uh, chute being deployed.
अब हम क्वेश्चन नंबर बीस को सरल करेंगे। हमारे क्वेश्चन है, निम्न बारंबारता बंटन का माध्य ज्ञात कीजिए। हमें दे रखा वर्ग ज़ीरो से दस दस से बीस बीस से तीस तीस से चालीस चालीस से पचास। और ये बारंबारता एफ़ आई है जो दे रखी छः, दस, तेरह, सात और चार। कल्पित माध्य विधि से हम इसको सरल करेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ वर्ग लिख दिया, ज़ीरो से दस दस से बीस बीस से तीस तीस से चालीस चालीस से पचास। इसके बाद में हमने बारंबारता लिख दी, एफ़ आई छः, दस, तेरह, सात, चार। इसके बाद में लिखेंगे हम एक्स आई। एक्स आई को कैसे लिखते हैं? ये जो वर्ग है ज़ीरो से दस, ज़ीरो प्लस दस बट्टा दो तो हमारे पास आ जाएगा पाँच। या इन दोनों के बीच की संख्या लिख देंगे। तो ये देखो पाँच आ गई। इसी प्रकार दस और बीस कितने होते हैं? तीस तीस बटा दो हो जाएगा पंद्रह। इसी प्रकार ये सारी वैल्यू हम लिख लेंगे। इसके बाद में हम निकालेंगे डी I D I को कैसे लिखते हैं? X I minus A. A हमने जो माध्य माना था वो है पच्चीस। देखो दोनों मतलब ज़ीरो से पचास तक है तो पचास का आधा हो जाएगा पच्चीस। इसका मतलब जो वर्ग है हमारा बीस से तीस, बीस प्लस तीस बट्टा दो तो ये पच्चीस। तो इस प्रकार हमारे पास डी ए आ गए एक्स आई माइनस पच्चीस। अब हम क्या करेंगे? एक्स आई का मान पाँच है, पाँच माइनस पच्चीस, ये हो जाएगा माइनस बीस। इसके बाद में हम लिखेंगे एफ़ आई डी आई. अब देखो एफ़ आई की वैल्यू हमारे पास छः है और डी आई की वैल्यू हमारे पास माइनस बीस है। तो जब हम इसको गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस के एक सौ बीस। इसी प्रकार ये हम सारी वैल्यू रख देंगे। अब हम इनका निकालेंगे कुल। तो एफ़ आई का कुल योग कितना आएगा देखो, छः और चार, दस दस बीस बीस और तेरह और सात, बीस बीस और बीस हो गए हमारे पास चालीस। इसी प्रकार हम एफ़ आई डी आई का जब योग निकालेंगे तो ये हो जाएगा माइनस के सत्तर। अब हम बारंबारता बंटन माध्य का हम सूत्र जानते हैं, एक्स बार बराबर होता है A plus sigma F I D I upon sigma F I. तो ए का मान हमारे पास कितना है, पच्चीस है, और sigma F I D I का मान हमारे पास कितना हो जाएगा, माइनस का सत्तर, और सिग्मा एफ़ आई का मान हमारे पास चालीस है। ये सभी मान हम इसमें रख देंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक्स बार बराबर पच्चीस प्लस माइनस सत्तर बट्टा चालीस। ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा एक्स बार बराबर पच्चीस माइनस सात बटा चार। और अब यहाँ लेस पे लेंगे चार तो ये हो जाएगा पच्चीस चौके सौ सौ में से सात गए तेराणु तो हमारे पास एक्स बार आ जाएगा तेराणु बट्टा चार, और जब चार का भाग देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तेईस पॉइंट दो पाँच।
ये हमारा आंसर हो गया दी गई बारंबारता का बंटन माध्य तेईस पॉइंट दो पाँच। तो हमारे इस क्वेश्चन का बारंबारता बंटन का माध्य आ गया तेईस पॉइंट दो पाँच। अब हम अथवा वाला क्वेश्चन करेंगे। हमारे क्वेश्चन है निम्न बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए। इसमें हमें वर्ग दे रखा है दस से पच्चीस, पच्चीस से चालीस, चालीस से पचपन, पचपन से सत्तर, सत्तर से पिचासी और पिचासी से सौ। और बारंबारता हमें दे रखी है एफ आई छः बीस चौवालीस छियालीस तीन एक। तो सबसे पहले हम जानते हैं बहुलक। बहुलक का सूत्र होता है L plus F one minus F zero बट्टा two F one minus F zero minus F two गुणा एच। अब देखो बहुलक वर्ग की जो निम्न सीमा होती है, जो इसमें सबसे ज्यादा बारंबारता चौवालीस की है, तो इसकी निम्न सीमा हो जाएगी चालीस। तो देखो ये एफ आई सबसे ज्यादा है तो चौवालीस और इसके सामने जो वर्ग अंतराल है चालीस से पचपन। तो बहुलक वर्ग की निम्न सीमा ये हमारे पास कितनी हो जाएगी चालीस और वर्ग अंतराल हमारे पास आ जाएगा पंद्रह। बहुलक वर्ग की बारंबारता एफ वन ये आ जाएगी हमारे पास में चौवालीस। बहुलक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की बारंबारता एफ जीरो ये हो जाएगी बीस और बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाले वर्ग की बारंबारता एफ टू ये हो जाएगी छब्बीस। अब हम ये सारे मान बहुलक वाले सूत्र के अंदर रख देंगे। तो एल का मान हमारे पास चालीस है, एफ वन का मान हमारे पास चौवालीस है, एफ जीरो का मान बीस है और वर्ग अंतराल एच इसका मान हमारे पास पंद्रह है और एफ टू का मान हमारे पास छब्बीस है। तो ये हमने मान रख दिया एल चालीस प्लस चौवालीस माइनस बीस बट्टा दो इंटू चौवालीस माइनस बीस माइनस छब्बीस इंटू वर्ग अंतराल का मान है पंद्रह। और जब हम इसको सरल करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा चालीस प्लस साठ बट्टा सात और साठ में जब सात का भाग देंगे तो ये आएगा आठ पॉइंट पाँच सात। तो ये हो गया चालीस प्लस आठ पॉइंट पाँच सात, ये हो गया अड़चास पॉइंट पाँच सात। बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, बहुलक का सूत्र लगा देंगे। सूत्र लगा के सारे मान उसके अंदर रख देंगे तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा बहुलक बराबर अड़चास पॉइंट पाँच सात।
अब हम क्वेश्चन नंबर 21 को सरल करेंगे। हमारे क्वेश्चन है, निम्न रेखिक समीकरण युग को आलेख विधि द्वारा हल कीजिए। ये हमारे पास दो समीकरण दे रखी है, तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर एक और दो एक्स माइनस वाई बराबर तीन। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे और उनके टेबल बनाएँगे, फिर उन टेबल से हम ग्राफ बनाएँगे। तो सबसे पहले हमने फ़र्स्ट इक्वेशन को लिख दिया थ्री एक्स माइनस फाइव वाई बराबर वन। तो यहाँ से ये हो गया थ्री एक्स बराबर, ये पाँच वाई इस साइड में आएगा तो प्लस का हो गया, पाँच वाई प्लस एक। तो एक्स बराबर हमारे पास आ गया पाँच वाई प्लस एक बट्टा तीन। अब हम y का मान रखते जाएँगे और x का मान हमें प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, y के ऐसे मान रखना है जिसमें तीन का पूरा पूरा भाग चला जाए। तो y का मान एक रखा तो ये हो गया पाँच इंटू एक प्लस एक बटा तीन मतलब छः बटा तीन बराबर दो। तो x का मान आ गया दो। Y का मान जब एक रखा तो x का मान आ गया दो। अब हम y का मान को चार रखेंगे तो पाँच इंटू चार प्लस एक बटा तीन, इक्कीस बटा तीन बराबर सात। मतलब y बराबर जब हमने चार रखा तो x का मान हमारे पास आ गया सात। ये हमारे पास x और y में एक टेबल बन गई। अब हम दूसरे समीकरण से दो एक्स माइनस वाई बराबर तीन, तो यहाँ से दो एक्स बराबर ये हो गया y प्लस तीन, x बराबर हो जाएगा y प्लस तीन बट्टा दो। अब हम y के मान को रखते जाएँगे और x का मान हमें प्राप्त हो जाएगा। जब हमने y का मान एक रखा तो एक प्लस तीन बट्टा दो, चार बट्टा दो मतलब दो, x बराबर आ गया दो। अब हम y के मान को तीन रखेंगे तो ये हो गया तीन प्लस तीन बटा दो, छः बटा दो मतलब तीन, x का मान आ गया तीन। अब हम अब हम इन दोनों टेबल की सहायता से ग्राफ को बनाएँगे। ये हमने ग्राफ खींच दिया, x बराबर दो तो y बराबर एक, इस बिंदु को हमने नाम दे दिया A। इसी प्रकार जब हम x बराबर चलेंगे सात और y बराबर चलेंगे चार, सात और चार, ये बिंदु को नाम दे दिया हमने B। फिर स्केल की सहायता से A और B बिंदु को मिला देंगे। अब हम सेकेंड टेबल से x बराबर चलेंगे दो और y बराबर धनात्मक दिशा में चलेंगे एक, x बराबर तीन और y बराबर चलेंगे तीन। इस बिंदु को हमने नाम दे दिया C।
फिर स्केल की सहायता से इन दोनों को हम मिला देंगे तो ये हमारे ए बिंदु होगा जो हल होगा। इसका मान आ जाएगा हमारे पास x बराबर दो और y बराबर एक। तो इन दोनों मान को हम जब वापस समीकरण में रखेंगे three x minus five y बराबर एक तो x बराबर दो रखेंगे तो तीन इंटू दो छः और y बराबर एक रखेंगे तो पाँच इंटू एक, छः में से पाँच गया एक, इसका मतलब हमारा ये हल एकदम सही है। तो हमारा आंसर हो गए x बराबर दो और y बराबर एक। ऐसे क्वेश्चन को हम सरल करने के लिए सबसे पहले हम x और y में एक टेबल बनाएंगे, फिर उनको ग्राफ खींचेंगे। तो हमारे पास इसका आंसर आ जाए क्वेश्चन के x बराबर दो और y बराबर एक। अब हम क्वेश्चन नंबर बाईस को सोल्व करेंगे। हमारे क्वेश्चन है एक दस सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड खींचकर उसका दो अनुपात तीन में विभाजन कीजिए। तो इसमें सबसे पहले हम एक कच्चा चित्र बना लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सर्वप्रथम स्केल की सहायता से 10 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड ए बी खींचते हैं। बिंदु ए पर 90 डिग्री से कम का कोण बी ए सी डिग्री का हम बनाते हैं। रेखाखंड ए सी को प्रकार की सहायता से हम पांच भागों में बांट लेते हैं। अब पांचवें बिंदु बी से मिलाकर इसको माप लेते हैं जो कि 90 डिग्री का होता है। फिर इसी के समांतर एक रेखा बिंदु दो से खींचते हैं जो कि रेखाखंड ए बी को दो अनुपात तीन में विभाजित करती है। सर्वप्रथम एक स्केल लेते हैं, उससे 10 सेंटीमीटर सेमी की एक रेखा खींचते हैं और जिसका नाम दिया हमने ए बी। अब चांदे की सहायता से 90 डिग्री से कम डिग्री का 30 डिग्री के कोण बनाते हैं और फिर हम प्रकार की सहायता से बिंदु ए से इसको समान पांच भागों में विभाजित कर देते हैं। एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर हम इसको नाम दे देते हैं एक, दो, तीन, चार और बी से बी का कोण बनाते हैं। ठीक उसी प्रकार दो से बी का कोण बनाते हैं जिसको नाम हम पी देते हैं। ये इसको ए बी को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। ऐसे क्वेश्चन में हम सबसे पहले कच्चा चित्र बना लेते हैं और फिर उसको स्केल, प्रकार और चांदी की सहायता से उसका विभाजन करके रचना करते हैं। इस प्रकार हमें ये रचना प्राप्त होती है।
अब हम अथवा वाले क्वेश्चन को करेंगे। हमारे क्वेश्चन है ए बी बराबर पाँच सेमी लंबाई के एक रेखाखंड खींचिए। बिंदु बी को केंद्र मानकर 2.2 सेमी त्रिज्या का वृत्त बनाइए तथा इस वृत्त पर बिंदु ए से स्पर्श रेखाएं खींचिए। स्केल की सहायता से पाँच सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचते हैं तथा जिसको नाम हम ए बी देते हैं। अब बी को केंद्र मानकर एक वृत्त खींचते हैं।
तथा बिंदु ए से एक ऊपर की ओर चाप काटते हैं तथा एक नीचे की ओर चाप को काटते हैं। इसी प्रकार बिंदु बी से एक ऊपर की ओर चाप काटते हैं तथा एक नीचे की ओर चाप काटते हैं। इन दोनों कटान बिंदुओं को स्केल की सहायता से मिला देते हैं, जिसको हम बिंदु सी नाम देते हैं। अब बिंदु सी से एक वृत्त खींचते हैं। अब बिंदु ए से एक स्पर्श रेखा खींचते हैं, जहां पर दोनों वृत्त तथा उस बिंदु को हम नाम डी देते हैं। इसी प्रकार ये दोनों वृत्त नीचे की ओर टच करते हैं, वहां पर एक बिंदु ए से स्पर्श रेखा खींचते हैं, उस स्पर्श रेखा को ई नाम दिया। इस प्रकार ए बी बराबर पाँच सेमी लंबाई के एक रेखाखंड खींचकर बिंदु बी को केंद्र मानकर 2.2 सेमी त्रिज्या का वृत्त बनाते हैं तथा इस वृत्त पर बिंदु ए से स्पर्श रेखाएं खींचते हैं, जो कि चित्र अनुसार प्राप्त होती है। अब हम क्वेश्चन नंबर तेईस को सोल्व करेंगे। हमारा क्वेश्चन है, निम्न बारंबारता बंटन का माध्यिक ज्ञात कीजिए। हमें दे रखा है वर्ग 10 से 25, 25 से 40, 40 से 55, 55 से 70, 70 से पिचासी, पिचासी से 100 तथा बारंबारता एफ आई दे रखी है छः, बीस, चौवालीस, छियालीस, तीन, एक। तो सबसे पहले हम इसके अंदर माध्यिक का सूत्र लगाते हैं। ये सूत्र होता है एल प्लस सिग्मा एफ बटा दो minus C F, C F संचय बारंबारता है बटा एफ इंटू एच, एच वर्ग अंतराल है। तो सबसे पहले हम ये वर्ग लिख देते हैं 10 से 25, 25 से 40, 40 से 55, 55 से 70, 70 से पिचासी, पिचासी से 100 तथा एफ आई है हमारे पास छः, बीस, चौवालीस, छियालीस, तीन, एक। अब हम इसका सी एफ लिखेंगे। सी एफ लिखने के लिए सबसे पहले इस एफ आई को ऐसा कैसे ही रखेंगे, ये छः का छः लिख दिया। अब हम 20 के अंदर छः को जोड़ देंगे, मतलब तिरछा जोड़ना है, तो हमें सी एफ प्राप्त होगा 26। इसी प्रकार सत्तर, छिन्नू, निन्यानवे और 100। अब हमारे पास सी एफ का योग आया 100, 100 में 2 का भाग देंगे तो आएगा 50। 50 से ठीक ऊपर वाली सी एफ है हमारे पास में 70 और 70 के सामने एफ आई दे रखा है 46 तथा ये जो वर्ग है ये दे रखा है 40 से 55। तो अब हमें लिखना है माध्यिक वर्ग की निम्न सीमा। तो माध्यिक वर्ग की निम्न सीमा एल ये हो गई हमारे पास 40 और वर्ग माप 55 में से 40 गया बचा 15, तो वर्ग अंतराल हो गया हमारे पास 15। माध्यिक वर्ग की बारंबारता ये हमारे पास है 46।
तथा माध्यिक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की संचय बारंबारता, तो ये हमारे पास है 26, तो ये हमने लिख दिया सी एफ छब्बीस। अब हम इन सभी मानों को माध्य के सूत्र के अंदर रख देंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा चालीस प्लस पचास माइनस छियालीस बटा चौवालीस इंटू पंद्रह। तो ये हो गया हमारे पास चालीस प्लस पचास में से छियालीस गया चौबीस बटा चौवालीस इंटू पंद्रह। जब इसको सरल करेंगे तो ये आ जाएगा अड़चास पॉइंट एक आठ दो, यही हमारा आंसर है। तो बारंबारता बंटन का माध्य ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले माध्य का सूत्र लगाते हैं तथा सी एफ को ज्ञात करते हैं, फिर सभी मानों को माध्य के सूत्र के अंदर रखकर हम बंटन का माध्य ज्ञात करते हैं, जो कि हमारे पास आया अड़चास पॉइंट एक आठ दो। अब हम अथवा वाले प्रश्न को करेंगे। निम्न बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए। प्राप्तांक दे रखा है जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी, अस्सी से सौ और छात्रों की संख्या हमें दे रखी है पाँच, दस, बारह, छः, तीन। तो सबसे पहले हम बहुलक का सूत्र लगाएंगे। यह सूत्र है L plus F one minus F zero बटा two F one minus F zero minus F two into H, H वर्ग अंतराल है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, अब हम लिखेंगे बहुलक वर्ग की निम्न सीमा एल, तो ये बारह के सामने है चालीस और वर्ग अंतराल साठ में से चालीस गया बीस। बहुलक वर्ग की बारंबारता ये हमारे पास है बारह एफ वन। बहुलक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की बारंबारता एफ जीरो ये हमारे पास है दस, तो एफ जीरो लिख दिया दस। बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाली वर्ग की बारंबारता एफ टू ये हमारे पास है छः, तो एफ टू का मान लिख दिया छः। अब हम इन सभी मानों को बहुलक के सूत्र के अंदर रख देंगे, तो ये आ जाएगा चालीस प्लस बारह माइनस दस बट्टा दो इंटू बारह माइनस दस माइनस छः गुणा बीस। और अब हम इनको सरल करेंगे तो ये हो जाएगा चालीस प्लस दो बटा आठ बराबर चालीस प्लस जीरो पॉइंट दो पाँच। बारंबारता बंटन का बहुलक आ गया चालीस पॉइंट दो पाँच। ऐसे क्वेश्चन में हम सबसे पहले बहुलक का सूत्र लगाएंगे तथा इन सभी मानों को उसके अंदर रख देंगे, तो हमें इस क्वेश्चन के अंदर बारंबारता बंटन का बहुलक प्राप्त होगा चालीस पॉइंट दो पाँच।